नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Dhananjay Mishra पर। आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है dhananjay mishra। दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे 22 सितंबर से संबंधित महत्वपूर्ण current affairs के बारे में। तो आइए इस सीरीज को स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में एनसीएल ने कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ने के लिए किस राज्य सरकार को 5 करोड़ रुपए देने का घोषणा किया है? तो इसका सही उत्तर है option number B, Uttar Pradesh. अभी हाल ही में एनसीएल ने कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार को 5 करोड़ रुपए देने का घोषणा किया है। यह धनराशि 50 एम्बुलेंस की खरीदारी करने के लिए एनसीएल के द्वारा उत्तर प्रदेश सरकार को दिया गया है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल हैं। उत्तर प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या 80 है। राज्यसभा सीटों की संख्या 31 है। विधानसभा सीटों की संख्या 403 है। विधान परिषद के सीटों की संख्या 100 है और उत्तर प्रदेश में कुल 75 जिले हैं। अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार ने बाल श्रमिक विद्या योजना को स्टार्ट किया है। प्रवासी राहत मित्र ऐप को भी उत्तर प्रदेश सरकार ने ही लॉन्च किया है। उत्तर प्रदेश वर्चुअल अदालतों के जरिए सुनवाई करने वाला भारत का पहला राज्य बना है और मनरेगा के तहत सर्वाधिक रोजगार देने वाला भी जो है कि भारत का पहला राज्य उत्तर प्रदेश ही बना है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी ने जम्मू कश्मीर में क्रिकेट अकादमी स्थापित करने का निर्णय लिया है? तो इसका सही उत्तर है option number C, Suresh Raina. अभी हाल ही में सुरेश रैना ने जम्मू कश्मीर में क्रिकेट अकादमी स्थापित करने का निर्णय लिया है। इनका मुख्य उद्देश्य है कि क्रिकेट के प्रति रुचि रखने वाले युवाओं को प्रशिक्षित करना। अब जम्मू कश्मीर में ये क्रिकेट अकादमी स्थापित करेंगे तो जम्मू कश्मीर के बारे में देख लेते हैं। जम्मू कश्मीर की दो राजधानियां हैं। पहला है जम्मू जो कि शीतकालीन राजधानी है और दूसरा है श्रीनगर जो कि ग्रीष्मकालीन राजधानी है। जम्मू कश्मीर के वर्तमान में उपराज्यपाल मनोज सिन्हा हैं। जम्मू कश्मीर में लोकसभा सीटों की संख्या 5 है, राज्यसभा सीटों की संख्या 4 है, विधानसभा सीटों की संख्या 114 है। दचीग्राम नेशनल पार्क और किश्तवाड़ नेशनल पार्क ये भी आपका जम्मू कश्मीर में ही स्थित है। हिमिस नेशनल पार्क पहले जम्मू कश्मीर में ही स्थित था, लेकिन अब विभाजित होने के बाद हिमिस नेशनल पार्क अब लद्दाख में है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं।
तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में भारत की सबसे बड़ी फिल्म सिटी स्थापित करने का घोषणा किए हैं? तो इसका सही उत्तर है option number A, Gautam Buddh Nagar. अभी हाल ही में योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर को फिल्म सिटी के रूप में स्थापित करने का निर्णय लिए हैं और इसको फिल्म सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। चौथा प्रश्न है कि हाल ही में विश्व बैंक द्वारा जारी मानव पूंजी सूचकांक में किसने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, सिंगापुर। अभी हाल ही में विश्व बैंक द्वारा जारी मानव पूंजी सूचकांक में सिंगापुर ने टॉप किया है और दूसरे स्थान पर हांगकांग और चीन है और तीसरे स्थान पर जापान है। इस सूचकांक में भारत का एक सौ सोलहवां स्थान है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। पांचवा प्रश्न है कि वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किसके द्वारा किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर है option number C, Narendra Modi. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 2 अक्टूबर को वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया जाएगा। महीने भर चलने वाले यह समिट जो है कि उभरती चुनौतियों को हल करने के लिए वैश्विक जो है कि भारतीय शोधकर्ताओं को विशेषता और ज्ञान का लाभ उठाने के लिए एक मंच प्रदान करेगा। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ प्राप्त करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए टेलीग्राम के लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं या टेलीग्राम पर study with Dhananjay Mishra search करके भी आप इस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर प्रत्येक दिन पूर्व की परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को क्विज के रूप में सॉल्व कराया जाता है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके और क्विज को सॉल्व करके अपने तैयारी को नई दिशा दे सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। छठवां प्रश्न है कि हाल ही में पोषण अभियान के तहत कुपोषण को नियंत्रित करने के लिए आयुष मंत्रालय ने किस मंत्रालय के साथ समझौता किया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। अभी हाल ही में पोषण अभियान के तहत कुपोषण को नियंत्रित करने के लिए आयुष मंत्रालय ने महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के साथ समझौता किया है। वर्तमान में केंद्रीय आयुष राज्य मंत्री श्रीपद येसो नाइक हैं और वर्तमान में केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं।
सातवां प्रश्न है कि हाल ही में रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय ने किस सार्वजनिक उपक्रम को उसके सभी उत्पादों के लिए ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स प्रमाण पत्र प्रदान किया है? तो इसका सही उत्तर है option number B, H O C L. अभी हाल ही में रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय ने सार्वजनिक उपक्रम एच ओ सी एल को उसके सभी उत्पादों के लिए ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स प्रमाण पत्र प्रदान किया है। एच ओ सी एल का फुल फॉर्म होता है Hindustan organic chemicals limited. H O C L का स्थापना 1960 में हुआ था और एच ओ सी एल का हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। आठवां प्रश्न है कि हाल ही में किस पूर्व प्रधानमंत्री ने राज्यसभा सांसद के रूप में शपथ लिया है? तो इसका सही उत्तर है option number B, H D Deve Gowda. अभी हाल ही में एच डी देवगौड़ा ने राज्यसभा सांसद के रूप में शपथ लिया है और यह कर्नाटक से राज्यसभा सांसद के रूप में शपथ लिए हैं। एच डी देवगौड़ा 1 जून उन्नीस सौ छियानवे से 21 अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे तक भारत के ग्यारहवें प्रधानमंत्री रहे थे और उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक कर्नाटक के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। नौवां प्रश्न है कि हाल ही में आज़ादी फ्रीडम फासिज्म फिक्शन नामक नई पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया है? तो इसका सही उत्तर है option number A, Arundhati Roy. अभी हाल ही में अरुंधति राय के द्वारा आज़ादी फ्रीडम फासिज्म फिक्शन नामक एक नई पुस्तक लिखा गया है। आइए अब अगला प्रश्न देखते हैं। दसवां प्रश्न है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस कब मनाया गया है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, 21 सितंबर। 21 सितंबर को प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस के रूप में मनाया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस 2020 का विषय था शॉपिंग पीस टुगेदर। दोस्तों अब आइए कल का प्रश्न देखते हैं, जिसका सही उत्तर बहुत से लोगों ने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताया था। तो कल का प्रश्न था कि हाल ही में उत्तर भारत में कुत्तों का पहला ब्लड बैंक कहां पर स्थापित किया गया है? तो इसका सही उत्तर था ऑप्शन नंबर ए, लुधियाना। अभी हाल ही में लुधियाना में उत्तर भारत में कुत्तों का पहला ब्लड बैंक स्थापित किया गया है और इस प्रश्न का सही उत्तर देने वालों का नाम इस प्रकार है: रितु ओझा जी, संजू पाल जी, सर्वेश काजी जी, मनीष कुमार जी, प्रीतेश शर्मा जी, संदीप जी, सतीश कुमार जी, राहुल प्रजापति जी, इंद्रासन जी और टेक एक्सपर्ट। आइए अब आज का प्रश्न देखते हैं, जिसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो आज का प्रश्न है कि हाल ही में सरकार ने राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा समन्वयक के तहत एक विशेषज्ञ समिति का गठन किया है, इसका नेतृत्व कौन करेगा? तो इसका ऑप्शन दिया गया है और इसका सही उत्तर आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा तथा मित्रों में शेयर कीजिएगा। उम्मीद करते हैं मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको आसानी से समझ में आई होगी, किसी प्रकार के कठिनाइयों का सामना नहीं करना पड़ा होगा। ऐसे ही वीडियो प्राप्त करने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा, ताकि मेरे द्वारा दी गई जितनी भी महत्वपूर्ण वीडियो की अपडेट होती है वो आप तक सही समय पर और आसानी से पहुंचता रहे। आज के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।